तो इस वीडियो में हम लोग न्यूमेरिकल करने वाले हैं EMI और AC के। तो EMI के सारे फॉर्मूले मुझे उम्मीद है तुम लोगों ने लिख लिए होंगे, और अगर नहीं लिखे हो तो पॉज करो, पहले लिख लो, फायदा तभी मिलेगा न्यूमेरिकल करने का, और प्रॉब्लम भी न्यूमेरिकल की तभी सॉल्व होगी। तो जल्दी से फॉर्मूले लिखो, और फॉर्मूले लिख लिए हो तो ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर 1। तो चलिए क्वेश्चन से आपने नोट क्या किया कि भाई फ्लक्स दी हुई थी कुछ टाइम के टर्म्स में, देख के थोड़ा सा डर सा लगा। उसके बाद मुझसे कहा current निकालो, फ्लक्स दी थी, current निकालना था, और टाइम जो जिस टाइम पर निकालना था वो 2 सेकेंड था, और रेजिस्टेंस दिया हुआ था 5 ओम। अब अगर मैं पूरी बातों को एक बार में समझूं और कोशिश करूं current निकालने की, तो current के लिए मुझे अगर R पता है तो EMF पता होना चाहिए ना, वोल्टेज जिसे अपन बोलते हैं Ohm's law, V is equals to IR, इतना दिमाग में आना चाहिए। तो अगर मुझे EMF निकालना है, वोल्टेज निकालना है और फाई दिया है, कौन सा लॉ? सबसे पहला फॉर्मूला यही लिखा होगा आपने, E is equals to minus d phi by dt, Faraday's law। लिखा कि नहीं लिखा था? बिल्कुल लिखा होगा। तो अगर लिखा था तो E is equals to minus d phi by dt, phi की वैल्यू तुम लिखोगे, जैसे ही लिखोगे सॉल्व करोगे आंसर आ जाएगा EMF का, डिवाइड करोगे रेजिस्टेंस से आ जाएगा current. चलो करते हैं। तो फॉर्मूला याद आया E is equals to minus d phi by dt। इस टाइप के questions important हैं। तो जैसे ही मैंने फाई की वैल्यू रखी तो d by dt of phi, phi क्या है? 5t cube plus 4t square plus 2t minus 5। देखो बायो वालों हो या मैथ्स वाले हो, इतना डिफरेंशिएशन तो हमें आना चाहिए कि जब पावर का डिफरेंशिएशन करते हैं तो पावर आगे आ जाती है और एक वैल्यू कम हो जाती है। तो 3 आगे आ जाएगा, 3 माइनस 1 2 बचेगा। तो यहां पर मैंने पहले इसको ओपन किया, ओपन करने के बाद हर पार्ट को डिफरेंशिएट कर दिया। कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो होता है तो इसको देखने की कोई जरूरत है नहीं, बचा ये पार्ट, ये पार्ट, ये पार्ट, तीनों का डिफरेंशिएशन किया। जैसे ही t equal to 2 रखा तो ये हो जाएगा 2 का स्क्वायर, 2 into 8 plus 2, solve किया, EMF आया, इसका हमने ले लिया मैग्नीट्यूड, क्योंकि नेगेटिव साइन लेंज लॉ की वजह से था जो सिर्फ डायरेक्शन को कंसिडरेशन कर रहा था। मैंने ले लिया मैग्नीट्यूड 78 वोल्ट, current निकालना था, EMF upon resistance 78 upon 5, answer आया 15.6 एम्पियर। तो मेरे पास current आया 15.6 एम्पियर। जल्दी से इसको नोट करो, बाबा जी हो रहे हैं छू मंतर। तो बाबा जी वापस, और नोट भी तुमने कर लिया। इस न्यूमेरिकल में इतना ही, नेक्स्ट न्यूमेरिकल की तरफ। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने। क्वेश्चन नंबर 2 को आपने पढ़ा होगा तो कॉइल वॉइल कुछ बोल रहे थे, मगर फिर एक लाइन जो है MN, ये वाला पार्ट मूव करना स्टार्ट कर दिया, और लेंथ L दे रखी थी, मैग्नेटिक फील्ड B दे रखी थी, वेलोसिटी V दे रखी थी, current निकालना था। अरे भाई लूप कंप्लीट है, अगर EMF induce होगा तो EMF upon resistance करेंगे तो current आ जाएगा, मतलब EMF निकालना है। अरे यार अब तो कुछ बचा ही नहीं है, तुम्हें B पता है, तुम्हें V पता है, तुम्हें L पता है, जल्दी से वो फॉर्मूले वाला पेज देखो, क्या है फॉर्मूला। यस, फॉर्मूला है BLV, I is equals to E by R। एक बार EMF आ गया, डिवाइड बाय रेजिस्टेंस कर देंगे तो current आ जाएगा यार। तो अपने पास EMF निकालना है, डिवाइड बाय रेजिस्टेंस करके current कैलकुलेट करना है। अब EMF के लिए वैल्यू रख देते हैं B, L और V की। थीटा यहां पे 90 डिग्री है, इसीलिए साइन थीटा बाबा जी ने नहीं लिखा। तो जैसे ही मैंने B की, L की और V की वैल्यू रखी, गौर करने वाली बात ये, यहां तुमसे गलती होगी, तुम L को 20 सेंटीमीटर रख दोगे, L को 20 सेंटीमीटर मत रखना, 0.2 मीटर रखना। जैसे ही तुमने वैल्यू रखी, मल्टीप्लाई किया, E की वैल्यू आ गई 1 volt, I is equals to EMF upon 5, मतलब रेजिस्टेंस की वैल्यू जो थी 5, डिवाइड कर दिया, I की वैल्यू आ गई 0.2 एम्पियर। तो जल्दी से इसको नोट कर लो, क्योंकि बाबा हो रहे हैं रफू चक्कर। बाबा जी आ गए हैं वापस, तुमने नोट भी कर लिया है।
एक डाउट था किसी का कमेंट में कि बाबा जी इस टाइप के और questions करवा दीजिए, या इतने भारी भरकम questions कई बार, जैसे ये तो easy लगा होगा, इसके पहले वाले वीडियोस में बाबा जी इतने डिफिकल्ट क्वेश्चन आते हैं क्या? भाई 95 प्लस चाहिए तो पढ़ना तो पड़ेगा। तो जल्दी से नोट करा, आगे बढ़े, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो EMI AC के लिए क्वेश्चन नंबर 3 रहा ये। इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद बहुत सारे लोगों को डर लगना शुरू हो गया होगा, या ये सोच रहे होंगे बाबा जी ये वाला क्वेश्चन नहीं बन रहा था, पेपर में कैसे बनेगा, यार बहुत आसान है क्वेश्चन, पहली बात तो तू डरना छोड़ दे यार, है ना। बाबा जी खड़े हुए हैं साथ में, जब बोल रहे हैं बार बार कि इसको आसान बना रहे हैं अपन और बन भी रही हैं चीजें आसान, तो डरना भूल जाओ। और बार बार कमेंट में जब ये कहते हो ना बाबा जी डर लग रहा है, तो बाबा जी को गुस्सा आता है, इस बात पे गुस्सा आता है कि जब इतना आसान करा है चीजों को तो डर क्यों रहा है, तेरे डर से तेरे नंबर चले जाएंगे, इसीलिए डर मत, सिर्फ लड़, क्योंकि अपना टाइम तो पक्का आएगा। और ध्यान रख कि अगर हम डर गए ना तो यार टूट जाओगे और नंबर नहीं आएंगे। डर ही तो तुम्हारे नंबर ले जा रहा है, डरो मत। चलो तो बढ़ते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। जैसे ही इस क्वेश्चन में ये सर्किट देखा होगा, थोड़ा लगा होगा क्या करना है, फिर बोला होगा at a certain time I is equal to this और change in current with respect to time 10 to the power 3 ampere per second. ये सारी इंफॉर्मेशन दी हुई थी, फाइंड करना था VB minus VA। Question ये टिपिकल नहीं है, क्वेश्चन में प्रॉब्लम उन्हीं को आएगी जिनको ये लगेगा कि KVL मुझे नहीं आता। तो अगर KVL KCL नहीं आता तो जो current electricity की प्लेलिस्ट है उसमें current electricity के न्यूमेरिकल्स चेक करो, तुमको फायदा हो जाएगा, क्योंकि उसमें मैंने KVL KCL ज्यादा समझाया है। अब आ जाते हैं अपन इस पॉइंट पर। जब भी ओपन लूप के लिए कभी ये मत सोचना कि current आया कहां से और जा कहां रहा है, तुम्हारा काम नहीं है। तुम्हारे को बोला है भाई VB minus VA निकालो और I दिया है, बस इससे ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। ज्यादा चलाओगे तो तकलीफ होगी। भाई ओपन लूप लिखनी है, A से शुरू करके B तक खत्म करना है। क्या तरीका होता है, जहां से शुरू किया है वहां का पोटेंशियल मान लो VA और जहां खत्म करेंगे वहां का मान लो VB। तो अपन शुरू करते हैं। तो जैसे ही मैंने लूप लिखना स्टार्ट करी, देखो सबसे पहले A point से स्टार्ट किया तो उसका पोटेंशियल हो गया VA minus I into R। I क्या है, I, R की वैल्यू क्या है 1, current की डायरेक्शन में माइनस IR, minus IR। कहां से निकल रहे हैं बाहर बैटरी के, प्लस से, तो प्लस 15 प्लस 15। और बस लॉजिक यही तो था यार कि इंडक्टर दिया हुआ था, इंडक्टर में वोल्टेज ड्रॉप होता है L di by dt, तो L दिया हुआ था, di by dt करना था, तुम्हारा ड्रॉप आ जाता तो minus L di by dt। Formula याद कर लेना सेल्फ इंडक्टेंस वाला, और याद होगा तुम्हारी लिस्ट में भी होगा। Is equals to कहां खत्म कर रहे हो, B पे, is equal to VB। जैसे ही करा तो I की वैल्यू रख दी मैंने 5, di by dt की वैल्यू रख दी मैंने 10 की पावर 3, L की वैल्यू रख दी 5 मिली माइक्रो नैनो। कब छोड़ोगे, भूल मत जाना, तुम मत छोड़ना, क्योंकि ये भी तुम्हारा साथ नहीं छोड़ने वाले। तो यहां पर तो 5 मिली हेनरी, मिली मतलब 10 to the power minus 3, 5 into 10 to the power minus 3 into 10 to the power plus 3 is equal to VB। 5 minus का प्लस 15 माइनस का 5, क्योंकि plus minus 10 to the power minus 3 10 to the power plus 3 cancel, VA उस तरफ गया, VB minus VA solve किया, 15 माइनस 5 10 माइनस 5 5, तो VB minus VA आ गया 5 वोल्ट। तो जल्दी से इसको नोट कर लो, बाबा जी हो रहे हैं रफू चक्कर। तो नोट कर लिया है और ये तीन क्वेश्चन हमने शुरू में सॉल्व कर लिए हैं, इससे बेस बन जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, जय हो।